Hello everyone, you are watching IAS simplified और आज है हमारा Daily Schedule का पांचवा दिन, ठीक है ना। और 22nd of feb है आज आज। और बेसिकली हम लोग जिस तरीके से चल रहे हैं, पेस स्लो भी होगा तो भी हम लोग उसको आराम से अचीव कर सकते हैं अगर आप कंसिस्टेंट हो तो, ठीक है ना। कंसिस्टेंट हो, एंड करना जानते हो तो कर लोगे, ठीक है। तो आज की शेड्यूल देख लेते हैं। बेसिकली मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री जो हमारा कंटिन्यू चल रहा था ना, उसमें सेगमेंट हमने नेक्स्ट सेगमेंट को उठाया है, सोशियो रिलीजियस मूवमेंट, ठीक है ना। देखिए ब्रिटिशर्स जो थे ना वो बहुत ज़्यादा हमें डिस्टर्ब भी किए, ठीक है ना, इकोनॉमिकली ड्रेन किए, फाइनेंशियली हम लोग बहुत वीक हुए। लेकिन कुछ चीज़ें थी हमारे देश में ना, हमारे कंट्री में, जिसको जिसको ब्रिटिशर्स ही हटा सकते थे। <clears throat> हमारे यहाँ सोशल रिफॉर्म्स बहुत ज़रूरी था। आप अगर नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट देखते हो तो थोड़ा सा पॉजिटिव साइड भी देखना पड़ेगा। अब आप एक एक एग्जांपल ले लो सती प्रथा का, ठीक है ना। आप सोचो अगर किस कोई भी एक वुमेन है, ठीक है, उसके उसका हस्बैंड अगर मर जाता है, ठीक है, तो उसकी वाइफ को भी उसके साथ जलना पड़ेगा। आप समझ सकते हो, इमेजिन कर सकते हो, अभी के टाइम में इमेजिन करके देख लो। और ये कि कोई बहुत दिन पहले की बात नहीं है, ठीक है ना, बहुत पुरानी बात नहीं है, 1829 के बाद भी हुआ है ये। ऐसा नहीं है कि 1829 को विलियम बेंटिक आया, इसको ब्लॉक कर दिया, राजा राम मोहन रॉय जी आए, बहुत सारा काम कर दिया, हट गया। तो अनटचेबिलिटी तो था ही। और, और आप बिलीव नहीं करोगे, इंडिया के ऐसे बहुत सारे कोने हैं जहाँ पे अभी भी ये चीज़ होता है, ठीक है। और जैसे आप इंटीरियर में चले जाओगे ना कहीं पे, मैं किसी पर्टिकुलर स्टेट का नाम नहीं लूँगा, चलो मैं बताता हूँ जहाँ से मैं खुद ही बिलोंग करता हूँ, <clears throat> ठीक है। तो वहाँ पे कुछ लोग ऐसे होंगे, कहीं कुछ लोग ऐसे मिल जाएंगे ना जो आपकी नेम पूछ के, आपके रिलीजन पूछ के आपको इवेंट टेनेंट भी रखेंगे, आपको रेंट भी देंगे। ये अभी भी प्रिवेल करता है, ठीक है ना। तो socially we are we haven't accepted anything, ठीक है ना। और नॉर्मली इन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। आपको लगेगा कि हो सकता है मैं इन चीज़ों को इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं उन क्योंकि मैं इसको फेस किया हूँ, नहीं मैं इनको फेस नहीं किया हूँ, ठीक है ना। बट किसके किसी के द्वारा किया जाता है सोसाइटी में डे बाय डे, और ये किया जाता है टिल नाउ, ठीक है ना। सो बेसिकली रिजर्वेशन का जो कंसेप्ट है ना, I am not a reservation holder, लेकिन फिर भी रिजर्वेशन का जो कंसेप्ट है ना वो सोशली अपलिफ्ट करने के लिए किया गया था। हालांकि बहुत तौर से सुधरा है, ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा हालत अभी भी वैसा ही है, लेकिन फिर भी एग्जिस्ट करता है, ये बात ध्यान रखिएगा, <clears throat> ठीक है ना। तो modern Indian history, socio religious movement, ठीक है ना, ये चैप्टर हमारा चल रहा था। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे यूनिट 4 को, ठीक है ना, जिसमें हम लोग रिफॉर्म रिफॉर्म मूवमेंट्स पढ़ेंगे, बेसिक इंट्रोडक्शन जानेंगे, sati, women education, child marriage, widow marriage, ठीक है ना, फीमेल इन्फेंटिसाइड। अगर आपको मेंस लिखना है ना किसी पेपर में तो ये चैप्टर आपको काफ़ी मदद करेगा, याद रखिएगा। अगर आपको मेंस लिखना है, कहीं पे भी पेपर मेंस लिखना है ना, तो आपको ये पेपर, ये चैप्टर बहुत मदद करेगा। आप इसको थोड़ा सा एक बार आराम से, ज़्यादा नहीं है, 20 पेजेस ही है, इसको देख लीजिएगा। मैंने ऑलरेडी सबको, मतलब दो चैप्टर में है ये, चैप्टर 8 एंड चैप्टर 9 था, लेकिन <clears throat> लेकिन मैंने इसको सिर्फ चैप्टर 8 डाला है आज, क्योंकि मुझे पता है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना।
और कास्ट बेस्ड एक्सप्लॉइटेशन। तो ये आपको बेसिक इंट्रोडक्शन आज जानना है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के पार्ट में, सोशियो रिलीजियस मूवमेंट में, ठीक है ना। उसके बाद हमें कुछ रिवाइज करना है। हम लोग डेली रिवीजन का सेगमेंट को रखते हैं डेली। आप अगर रिवीजन के सेगमेंट को इंट्रोड्यूस करोगे तो आपके लिए काफ़ी काम आसान हो जाएगा, ठीक है ना। तो आज मैंने जो रिवाइज में डाला है ना, और रिवीजन मेरा कैसे होता है, एक्टिव रिकॉल करके होता है। एक्टिव रिकॉल, एक्टिव रिकॉल कहने का मतलब एक सीट ऑफ पेपर ले लीजिए। चलिए <clears throat> आंग्लो मराठा क्या है, एंग्लो फ्रेंच वॉर क्या था, एंग्लो सिख वॉर क्या था, वॉर कब हुआ, वॉर के कंसिक्वेंसेस क्या थे, वॉर की रिजल्ट क्या आई, और फिर एंड कब हुआ, फिर इसमें कौन से गवर्नर जनरल इन्वॉल्व थे, फिर इंडिया मतलब इंडिया इंडियन साइड से कौन थे, <clears throat> ठीक है ना, मराठा के साइड से कौन थे, फ्रेंच के साइड से कौन थे, सिख के साइड से कौन थे, ठीक है ना। तो आपको एक्टिवली रिकॉल करना है, ठीक है ना। एक्टिव रिकॉल मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि इससे ज़्यादा मेमोराइजेशन होता है, ज़्यादा दिन तक रहता है कंसेप्ट, उसके बाद आप धीरे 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 करके आप उसको याद ही कर लोगे। तो इस पार्ट को मैं हर बार डालूंगा। एक्टिव रिकॉल आपका होना चाहिए सेगमेंटेशन का। एक्टिव रिकॉल हो रहा है तो आपके लिए सारी चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी, खासकर जीएस पोर्शन में, ठीक है ना। जीएस के लिए ही ज़रूरत है ये, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, इंडियन ज्योग्राफी की बात कर लेते हैं, ठीक है। <clears throat> इंडियन ज्योग्राफी में आज हम लोग सॉइल जो चैप्टर सिक्स है वो एक बार पढ़ लेना, बहुत ही छोटा तीन पेज का चैप्टर है। ब्लैक सॉइल को रेगुर क्यों कहते हैं, एलुवियल सॉइल कहाँ में कहाँ मिलता है, फिर आपको ये बता सकते हो रेड सॉइल रेड क्यों होता है, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं। और छोटी सी एक्सरसाइज भी है छः सात क्वेश्चंस की, उसको भी एक बार कर लीजिएगा। एनसीईआरटी से ही करना है हमारा, ठीक है ना। फिर यहाँ भी एक एक्टिव रिकॉल का कंसेप्ट होगा इंडियन फिजियोग्राफी का, ठीक है ना, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, फिर किस लैटिट्यूड किस लॉन्गिट्यूड पे है। अगर आपको उसमें थोड़ी भी डाउट है तो मैं एक छोटी सी घटना चक्र की तीन चार चैप्टर पढ़ा रखा हूँ, आप उसको जाके देख सकते हो, उसमें आपकी क्लियर हो जाएगी, ठीक है ना, मोस्ट प्रॉब्ली हो जाएगी क्लियर, ठीक है। अब देखिए माउंटेन्स ऑफ नॉर्थ इंडिया, हम लोग ना डेली कुछ मैपिंग की चीज़ को भी करेंगे, ठीक है ना, कुछ मैपिंग को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो एक काम करना ना, नॉर्थ इंडिया के इतने माउंटेन्स है ना, एक ब्लैंक मैप पे आप उसको पिन करना, ब्लैंक मैप पे उसको पिन करना, ठीक है। उसको अभी वैसे के वैसे उस मैप को रखना, उस मैप को हम लोग फिल करेंगे। नॉर्थ इंडिया से फिर सेंट्रल इंडिया पे जाएंगे, सेंट्रल से फिर साउथ इंडिया पे जाएंगे, फिर उसके बाद मैं फाइनल खुद की मैप आपको दिखाऊंगा कि इस तरीके से करना है, ठीक है ना। अभी आप सिर्फ नॉर्थ इंडिया की की पूरी जो भी माउंटेन्स है उसको मार्क कर लेना, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है कुछ ट्रिक्स भी बना लेना याद रखने के लिए। जैसे नेपाल में जो माउंटेन्स को डैम जेम से हम लोग याद रखते हैं, ठीक है ना, सब मैं बता दूंगा एक एक करके, धीरे धीरे इंट्रोड्यूस कर दूंगा। जैसे ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम और गंगा रिवर सिस्टम की वीडियो मैंने डाली है, आपको पाँच पाँच मिनट में रिवाइज करना हो तो आप जाके उसको सुन सकते हो, ठीक है ना। तो हम लोग डेली कुछ ना कुछ मैपिंग के चीज़ को भी रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये रहा आज का मैपिंग। सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ इंडिया के माउंटेन्स को एक बार रिकॉल करना है, एक बार मैप पे पिन कर लेना, एक ब्लैंक मैप पे, ठीक है ना।
अब चलिए डेली current affairs. अच्छा एक चीज़ समझिए, जैसे आप स्टडीज शुरू में स्टार्ट करते हैं ना पढ़ना, तो सबसे पहले उठिएगा ना, तो सबसे पहले एक काम, आप चाहे रात में पढ़ते हो या दिन में पढ़ते हो, आप सबसे पहला काम कीजिए ना editorial and daily current affair को पढ़िए। मेरी मानिए अगर आप अगर आप हार्ड न्यूज़पेपर पढ़ते हो डेली एक घंटा बस, तो आपकी मेंस मेंस राइटिंग कैपेबिलिटी भी बढ़ेगी और साथ साथ में आपके पास वर्ड्स के कलेक्शंस भी आएंगे। तीसरी चीज़ कंसेप्ट तो रहेगी और आपकी आंसर में यूनिकनेस रहेगा। कभी ना कभी तो आपको मेंस लिखना ही पड़ेगा। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो पीएससी स्टेट पीसीएस या यूपीएससी की, तो आप कभी मेंस लिखोगे तो उसको आप, वो एक स्लो प्रोसेस है, ठीक है ना। वो प्रोसेस ऐसा नहीं है कि एक बार में ऐसे स्पाइक देगा, वो बिल्कुल नहीं, वो स्लो प्रोसेस है। स्लो प्रोसेस कहने का मतलब धीरे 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 करके आपकी आपकी जो लेवल होगी, आपकी जो लिमिट होगी, उसको धीरे धीरे करके इंप्रूव करेगा। ये धीरे धीरे इंप्रूवमेंट होगा ना, आपको वीडियोस देख के नहीं होगा, ठीक है ना। वीडियोस खासकर एडिटोरियल की सुन के बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा। <clears throat> अगर आप अगर आप समझ लो कि मान लो पेपर उठाते हो, आपको पढ़ने का थोड़ा भी मन नहीं कर रहा है ना, फिर भी आप कोशिश करोगे ना, तो आपको लगभग एक से दो वीक में आपको लगने लगेगा हाँ अब ये मुझे समझ में आ रहा है, ठीक है। तो आप कोशिश करो, द हिंदू अगर आपके यहाँ नहीं आती है तो इंडियन एक्सप्रेस ले लो, इंडियन एक्सप्रेस भी नहीं आती है तो आप डिजिटल वे में फ़ोन पे पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आजकल तो हर जगह टेलीग्राम पे अवेलेबल है फ्री में पेपर, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा एक चीज़ को और इंट्रोड्यूस कीजिए अपने लाइफस्टाइल में। एक होता है आरएसटीवी का डिबेट्स, बहुत बार सुने होंगे आप टॉपर से, ठीक है ना, लेकिन इससे बेनिफिट्स बहुत होते हैं। अगर अभी मान लीजिए कहीं डिबेट्स होता है ना, तो मैं, अगर मैं डिबेट करता हूँ तो मैंने लगभग इसकी कम से कम हंड्रेड प्लस वीडियोस को एक बार सुन रखा है और कुछ कुछ नोट्स भी बना रखा है, ठीक है। तो अगर मैं इस पर डिबेट करूंगा तो मेरे पास कुछ वैलिड पॉइंट्स होंगे, ठीक है। अगर मुझे मेंस में कुछ आंसर लिखना है तो मेरे पास already well built valid points हैं, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए एक था मैनुअल स्केवेंजिंग पे, ठीक है ना, तो जैसे लोग मैनुअली स्केवेंज करते थे, जैसे सुएज क्लियर करना, फिर गटर साफ करना, तो उस पर मेरे पास वैलिड पॉइंट्स होंगे, नहीं भी तो थर्टी फोर्टी। तो अगर वो मेरे पास है तो आपको लगता नहीं है मेंस का, मेंस में पूछ सकता है, वुमेन एम्पावरमेंट पूछ सकता है ना। एक क्वेश्चन जहाँ समझ लीजिए, एक आता है प्रिजनर ऑफ वॉर्स, ठीक है ना। इंडिया में इससे पहले एनडीए में वुमेन्स को इन्वॉल्व नहीं करते थे, कहते थे कि अगर हम लोग एनडीए और अगर बॉर्डर पे अगर हम लोग इनको इन्वॉल्व करेंगे, अगर वुमेन प्रिजनर ऑफ वॉर्स बन जाती हैं तो उनकी बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइटेशन होगी, mentally as well as sexual exploitation भी बहुत होगी, ठीक है ना। तो ये प्रिजनर ऑफ वॉर्स का कंसेप्ट था, इसीलिए वुमेन को रोकते थे, एब्स्ट्रैक्ट करते थे। लेकिन हाँ, अब जो एनडीए गवर्नमेंट आई है उन्होंने इसको अलाउ कर दिया है। तो ये जो बाइफर्केशन हुआ, ये जो ग्रेट चेंज हुआ ना, तो ये जो ग्रेट चेंज हुआ ना, इसमें बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट्स आए हैं, ठीक है ना। तो उस पॉइंट्स को आपको, आप खुद से सोचो। आर एस टी वी की, आर एस टी वी पे भी जाके ये डिबेट्स होते हैं, कुछ इंटेलेक्चुअल्स आते हैं बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ के, उसको जाके सुनो, आपकी इंप्रूवमेंट धीरे धीरे होगी। और याद रखिएगा ये जो प्रोसेस है बहुत ही स्लो एंड स्लगिश है, लेकिन अगर आप इसको चार से पाँच महीने कर लिए ना तमीज़ से, तो आप बहुत रेस में आगे होगे। कहने को भीड़ है, चार लाख पाँच लाख लोग भरते हैं, लेकिन बहुत कम लोग तमीज़ से पढ़ते हैं, ठीक है ना। आप ही देखिए इन्वॉल्वमेंट कितना, अभी देखिए हमारी शेड्यूल चल रही है ना, इन्वॉल्वमेंट कितना कम होता जा रहा है। आखिर क्यों करेंगे लोग? लोगों को ल्यूसेंट पढ़ के मज़ा आ रहा है ना। अभी मैं अगर ल्यूसेंट की चला दूँ ना, Daily schedule, तो लगभग 200-300 लोग जुड़ जाएंगे। लेकिन मैं ये नहीं करने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि ये शेड्यूल मैं खुद के लिए भी बनाया हूँ और आपके लिए बनाया हूँ। अगर आप इन्वॉल्व हो तो अच्छी बात है, ये आपको बेनिफिट करेगा। इवन 5 लोग भी अगर जुड़े रहेंगे, इवन एक लोग भी जुड़े रहेंगे, तो ये मैं शेड्यूल को कंटिन्यू रखूंगा टिल लास्ट, ठीक है ना। और अगर आप जुड़े हो तो, आ, कमेंट बॉक्स में एक बार डाल दो, ठीक है ना। इन चीज़ों को मैं देखो ऐसे नहीं बता रहा हूँ, मैं कुछ एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। आप इनको धीरे धीरे इन्वॉल्व करो अपनी लाइफ में, <clears throat> ठीक है ना। रटा रटा है पर के कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना। This is all about today's schedule. और आप सी सेट को रहने देते हैं आज, क्योंकि सी सेट को अल्टरनेट कर लेंगे। कभी हम लोग आर एस टी वी डिबेट को डालेंगे, कभी सी सेट को डालेंगे, कभी हम लोग किसी, अ, फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन को याद करने में टाइम लगाएंगे, कभी ल्यूशन के कुछ पोर्शंस को लेंगे, कभी जनरल साइंस के कुछ पोर्शन को हम लोग डालेंगे, ठीक है ना। This is all about today's schedule and happy studying, ठीक है, टेक केयर।